हेलो बच्चों, स्वागत है आपका चंदन सर के चैनल पर। मेरा नाम है चंदन गनोत्रा और बच्चा इस चैनल से ना एक ही एम है, रटने से समझने तक। मतलब इस चैनल पर मैं बहुत सारी वीडियोस ऐसी छोटी-छोटी डालता रहूँगा, डालता रहता हूँ, बहुत सारे शॉर्ट्स, जिससे ना आपको पढ़ाई से प्यार हो जाए, ठीक है। तो बच्चा इसी तरह से एक क्यूरियस क्यूरियस कुछ टॉपिक्स हम हमारे दिमाग में रहते हैं, तो मैंने सोचा यार उसकी छोटी-छोटी वीडियोस बनाता हूँ। वन सच टॉपिक इज, आप सब ट्रेन में ट्रेवल कर रखे होगे, ठीक है, छुक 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 गाड़ी, ठीक है, पैसेंजर ट्रेन, जो भी ट्रेन, ठीक है। या ट्रेन का कभी अगर आपने ट्रैक देखा हो तो उसके ट्रैक पे ना नीचे पत्थर होते हैं। किसने ऑब्जर्व किया, सच सच बताना, ठीक है, उसमें पत्थर होते हैं। क्या कभी आपने सोचा है कि इन पत्थरों का काम क्या होता है? यार नीचे नॉर्मल एक जो सड़क होती है वैसा बेड क्यों नहीं बना देते, ठीक है, ये पत्थर से हम क्यों बनाते हैं? तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपका ये डाउट क्लियर करने वाला हूं और मैं 100% बताता हूं यार कि अगले 10 मिनट में ना आज कुछ आप नया सीख कर ही जाओगे। यार इंटरनेट पे आप कितने मतलब कुछ कुछ स्क्रॉल कर रहे हो, वीडियोस देख रहे हो, यार अगले 10 मिनट में कोई नई जानकारी मिल जाएगी तो क्या नुकसान है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बच्चा। सबसे पहले ये जो स्टोन्स होते हैं, ये जो पत्थर होते हैं, इनको पता है क्या बोलते हैं? इनको ट्रैक बेलास्ट बोलते हैं, ट्रैक बेलास्ट, ठीक है। तो बेसिकली इनका काम क्या होता है वो अभी हम समझने वाले हैं, बट ये आपने देख रखे होंगे राइट, कि ये जो आपकी ये रेल की पटरियाँ होती हैं उसके नीचे यहाँ पर इस तरह से ये पड़े होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है, ये रेल की पटरियाँ हैं, यहाँ पर नीचे सपोर्ट होता है जो बेसिकली एक कंक्रीट आरसीसी टाइप्स का किसी का बना होता है, राइट, और उसके नीचे यहाँ पर ये पत्थर होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं बच्चा, ट्रैक बेलास्ट बोलते हैं, राइट। अब इनका सोच कर देखो, ठीक है, वीडियो को थोड़ा पॉज करो, दिमाग पर जोर लगाओ और सोच कर देखो इनका काम क्या होता होगा। चलिए एक बात मैं आपको बता दूँ बच्चा, ये जो, ये जो पत्थर होते हैं ना, ये इवन शेप के नहीं होते, ये बड़े अनइवन से होते हैं। तो अनइवन से फायदा क्या होता है ना, ये एक दूसरे में ऐसे एकदम मस्त से इंटरलॉकिंग हो जाती है। कभी भी आप कोई पत्थर के पास जाकर देखना with all the safety, right, तो यार एकदम ना ये अनइवन शेप के होते हैं, आड़ी ताड़ी सी शेप के होते हैं, ठीक है। उसका एक काम तो होता है कि ये बेसिकली जकड़ जाते हैं। चलिए अब इसका समझते हैं कि इसका यूज है क्या। सबसे पहले तो बच्चा स्टेबिलिटी। क्यों स्टेबिलिटी? यार जो ट्रेन होती है उसमें कितने पैसेंजर्स होते हैं, ठीक है, मेटल की बनी होती है, इंजन, टायर्स, ये सारी चीजें, ठीक है। तो बच्चा ट्रेन कितनी भारी होती होगी, राइट। अब जब ये भारी सी ट्रेन इस ट्रैक पर पड़ती है, ठीक है, तो चांसेस आना कि वो अनस्टेबल हो जाए, ठीक है। जो ट्रैक है, ये जो हमारे रेलवे के ट्रैक है, ठीक है, वो इधर उधर हो जाए, तो इनको जो जकड़ कर रखेगी वो यही स्टोन्स रखेंगे। They keep the track steady and prevent them from shifting और shrinking when the trains pass by. तो वो सिंक नहीं करने देते, नीचे धंसने नहीं देते और इधर उधर लड़खड़ाने नहीं देते। क्यों? क्योंकि यार ये जो पत्थर है ना, ये इतने ज्यादा अनइवन है कि जैसे इन पर प्रेशर पड़ता है ये एकदम बढ़िया से इंटरलॉक हो जाते हैं और ये साथ-साथ इनको भी इंटरलॉक करके रखते हैं कि बच्चा ये इनको अपनी पोजीशन से ये नहीं होने देते। समझ आ गई? तो दैट इज वन।
दूसरा रीजन क्या है, कभी आप ना देखा है बारिशों में जनरली, ठीक है, कई बार एकदम फ्लडिंग हो गई तो बात अलग है, बट जनरली बारिशों में ट्रेन थोड़े ना बंद हो जाती है, चालू रहती है, बट आपके गली के बाहर तो पानी भर जाता है बारिशों में। तो बच्चा वो जो ड्रेनेज का प्रॉब्लम है वो रेलवे ट्रैक्स के पास ना हो, इसलिए भी ये पत्थर रखे जाते हैं। अब इससे क्या होगा, जैसे आप यहां पर बच्चा देख पा रहे हो, यहां पर पानी नहीं है, बट यहां पर देखो पूरा पानी से भर गया है, राइट। यही अगर पानी से भर जाए तो आपकी ट्रेन नहीं चल पाएंगी, राइट। दूसरी यार ट्रेन के जो ट्रैक्स हैं ये सारी चीजें मेटल्स की बनी होती हैं, तो ये कोरोड भी हो सकती हैं, राइट। तो इसके लिए ये पत्थरों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इसके अंदर से वाटर सीप इन कर जाए, नीचे धरती में समा जाए, right. They help the water flow away from the tracks, preventing the flooding and erosion, right. मतलब फ्लडिंग और इरोजन रुक सकती है अगर हम इस तरह से यूज करें। अगला बच्चा इसका जो रीजन होता है वो होता है नॉइस रिडक्शन, राइट। अब ट्रेन के अंदर जो बैठे लोग हैं उनकी तो चलो अलग बात है, बट जो बाहर है, अब ट्रेन कितनी स्पीड से जाती है, शा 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 शा, ठीक है। अब यार इतनी स्पीड से जब ट्रेन जाएगी तो भैया मतलब कितनी ज्यादा नॉइस बनेगी, ठीक है। तो ये जो पत्थर हैं ये साउंड एब्जॉर्बर्स की तरह काम करते हैं। अब ये साउंड एब्जॉर्बर्स क्या करेंगे, जो इतनी तेज ट्रेन की, अब ट्रेन में देखो ना पत्थर मतलब मेटल के ही व्हील्स नीचे टकरा रहे हैं, छे छे छे, कितनी आवाज आएगी। तो इसकी वजह से बच्चा क्या होगा, बहुत ज्यादा नॉइस पॉल्यूशन होगा। और ये जो पत्थर है ना, they absorb some of the noise made by passing train, making the area quieter. वरना तो बहुत मतलब दिमाग ही खराब हो जाएगा। अभी भी दिमाग खराब हो जाता है, हमारे घर के बहुत दूर रेलवे स्टेशन है, राइट, बट अभी भी मतलब रात के वक्त फिर भी आवाज आ जाती है, ठीक है, बट वो हॉर्न की आती है। बट मतलब अगर जो समझ लो जिसका घर रेलवे स्टेशन के पास है वो तो समझ पा रहा होगा कि बहुत तेज आवाज आती है, बट अगर बच्चा ये पत्थर ना होते ना, ठीक है, तो तो और तेज आवाज आती। अगली बात क्या है बच्चा, वीड कंट्रोल। आपने कभी देखा होगा ये जो छोटे छोटे मतलब अनवांटेड पेड़ पौधे निकल जाते हैं कहीं भी जमीन पे, अगर आपके पास सही से नीचे आपने वो पत्थर नहीं रख रखे, ये स्टोन्स नहीं रख रखे, तो आपके रेलवे ट्रैक्स में भी ना ऐसे पौधे निकलने लग जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, ट्रेन सही से नहीं चल पाएगी। They stop the weeds and the other plants from growing too close to the tracks, keeping the them clean and safe for the travel, right? बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं ना यार। अभी आपने अभी एक बहुत अनफॉर्चुनेट एक हादसा हुआ था, राइट, आपने देखा होगा ट्रेन का बहुत सारे एक दूसरे के ऊपर। अब यार जो मतलब उनको एक क्लैरिटी भी तो चाहिए, उनको दिखना भी तो चाहिए कि ट्रैक सही है। मान लो कहीं पर ऐसे ये सारे ये बिखरे हुए हैं, तो यार जो ट्रेन का जो पायलट है उसको कैसे दिखेगा, ठीक है, जो ड्राइव कर रहा है, जो ड्राइवर है, लोको पायलट बोलते हैं ना, तो वो बेसिकली उनको कैसे दिखेगा सही से रास्ता। तो ये भी एक रीजन है कि उसके नीचे पत्थर रख दिए जाते हैं, क्योंकि जहां पर पत्थर है वहां पर फिर पौधे नहीं उग सकते ना सही से, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट चीजें हैं बच्चा जिसकी वजह से ये अनइवन पत्थरों को रखा जाता है। I hope कि कुछ इस वीडियो के माध्यम से कुछ नया सीखने को मिला होगा आपको, और इसी तरह से बच्चा मैं बहुत नई नई वीडियोस आपके लिए लाता रहूंगा। तो जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए। जरूरी नहीं है बच्चे ये वीडियो देख रहे हो, कुछ बड़े लोग भी देख रहे होंगे। देखो यार लर्निंग की कोई लिमिट नहीं होती, कोई एज नहीं होती, ठीक है, तो जब जागो तभी सवेरा, ठीक है। तो इस वीडियो पर बच्चा ऐसी बहुत, इस चैनल पर ऐसी अलग अलग तरह की वीडियोज आती रहेंगी, ठीक है।
तो मेरा नाम है चंदन गनोत्रा, चैनल का नाम है चंदन सर, ठीक है। तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। इसी के साथ मिलते हैं आपको फिर अगली वीडियो के साथ। Till then stay safe, stay healthy, bye bye.